Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Ruchika और स्वागत है आपका Ruchika's makeover में। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें, इसी आशा के साथ आज मैं आपके सामने अपना नया वीडियो लेकर आई हूं जिसमें हम hair theory के बारे में बात करेंगे। अगर आप सलून चलाते हैं, आपका पार्लर है, आप मेकअप आर्टिस्ट भी हैं, तो आपको हेयर के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप लोग हेयर कट करते हैं, हेयर कलरिंग करते हैं, तो भी आपको हेयर के बारे में जानना ज़्यादा ज़रूरी है। और आप लोगों से सबसे मैं एक ही बात कहना चाहूँगी कि अगर आप पार्लर का कोर्स भी कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो आप लोग अपनी एक फ़ाइल जो है वो ज़रूर बनाइए, सभी नोट्स उसमें ज़रूर रखिए, क्योंकि बहुत बार ये होता है कि हम लोग काम करते हैं करते हैं पर कुछ चीज़ें जो हैं वो हमारे दिमाग से निकल जाती हैं और उनको याद रखने के लिए हमें एक फ़ाइल ज़रूर बनानी चाहिए। तो आज आपके फ़ाइल का जो नया चैप्टर है वो hair theory है। अगर आप लोगों को कोई भी हेयर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपकी जो परेशानी है वो दूर कर दूंगी। तो आज हम अपनी इस वीडियो में हेयर के बारे में जानेंगे। तो चलिए हम चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। पहले मैं आप लोगों से कहना चाहती हूँ कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। और आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी अपने इंस्टा आईडी का। तो चलिए अब हम hair theory की तरफ चलते हैं। हेयर क्या होते हैं? हेयर जो हैं वो मुख्य रूप से प्रोटीन से निर्मित होते हैं। हेयर जो है बेसिकली प्रोटीन का एक प्रकार है और इसीलिए लोग ये भी कहते हैं कि अगर आपको बाल अच्छे करने हैं तो आप प्रोटीन खाओ। तो हेयर जो है बेसिकली प्रोटीन होते हैं और इस प्रोटीन का नाम जो है वो कैरेटिन है। हेयर की बनावट जो है उसमें तीन लेयर होते हैं। पहली लेयर को हम क्यूटिकल्स कहते हैं, दूसरी लेयर को कोर्टेक्स कहते हैं और तीसरी लेयर को मेड्यूला कहते हैं। डिटेल से क्यूटिकल के बारे में और कोर्टेक्स और मेड्यूला के बारे में आपको बता रही हूँ। क्यूटिकल जो है वो पहली लेयर है, ये हेयर की प्रोडक्शन करता है और उनमें शाइन लाता है। कोर्टेक्स जो है वो बीच यानी मिडल की लेयर है, इसमें पाया जाने वाला पदार्थ मेलानिन कहलाता है और ये बालों के कलर को मेंटेन करता है, मतलब बालों को कलर प्रदान करता है। मेड्यूला जो है वो हेयर की तीसरी लेयर है, यह क्यूटिकल और कोर्टेक्स के पोषक तत्व प्रदान करता है। पत और ये पतले बालों, जो बहुत ज़्यादा पतले बाल होते हैं उसमें जो है वो मेड्यूला नहीं होता है। बहुत ज़्यादा पतले बाल जो होते हैं, बिल्कुल ही डेड बाल जिन्हें कहेंगे, उनमें मेड्यूला की कमी होती है। प्रकार ले लेते हैं हम हेयर के, बेसिकली तीन प्रकार होते हैं, नॉर्मल हेयर, सामान्य हेयर, ऑयली हेयर और रूखे बाल मतलब ड्राई हेयर। तो ये बालों के तीन प्रकार हैं।
सामान्य हेयर वही हैं जिनमें कोई जो बिल्कुल ही नॉर्मल दिखते हैं, ऑयली बालों में तेल बहुत ज़्यादा आते हैं और रूखे बाल तो आपको बहुत दूर से ही पता चल जाएँगे कि बहुत ज़्यादा रूखे बाल होते हैं इधर उधर हमेशा निकले होते हैं और रूखे बालों को मेंटेन करना भी बहुत ही बड़ी चुनौती है। अब आ जाते हैं हम हेयर की प्रॉब्लम की ओर। हेयर प्रॉब्लम हैं जो बहुत सारे हैं। सबसे ज़्यादा जो आजकल प्रॉब्लम है वो है हेयर फॉलिंग की। बाल लोगों के बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, उसके बाद वाइट बाल हैं, वाइट हेयर हो रहे हैं लोगों के। उसके बाद हमारी प्रॉब्लम है हेयर की रूसी, डैंड्रफ भी बहुत बड़ी समस्या है और रूसी की वजह से भी बहुत लोगों के बाल जो हैं बहुत ज़्यादा निकलते हैं। उसके बाद है स्किन रोग, जो स्कैल्प होती है हमारी उस पर बहुत ज़्यादा डिजीज़ हो जाते हैं, कभी कभी छोटी छोटी फुंसियाँ हो जाती हैं, कभी धब्बड़ पड़ने लगते हैं, कभी कभी ईचिंग की भी जो है स्कैल्प पे बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये सब जो है वो स्किन के डिजीज़ हैं, मतलब स्किन के रोग हैं जो स्कैल्प पे हो जाते हैं। तो ये चार जो है मुख्य समस्याएँ हैं। लीजिए कि जो सारी प्रॉब्लम्स हैं हेयर की, ये क्यों होती हैं, हेयर प्रॉब्लम के कारण क्या हैं हमारे। तो चिंता, तनाव और खिंचाव, मतलब लोग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में हैं, कभी कभी सिर दर्द होने लगता है बहुत ज़्यादा, तो ये सब जो हैं इनसे जो है हमारी हेयर की प्रॉब्लम हो जाती है। स्कैल्प इन्फेक्शन हो जाता है हमारे, उसकी वजह से भी बाल ख़राब होने लग जाते हैं। उसके बाद हार्मोनल डिस्टर्बेंस है, किसी किसी को हार्मोनल प्रॉब्लम होती है जिसकी वजह से बाल बहुत जल्दी ख़राब होते हैं। फिर हमारा खान पान है, शहरों में तो लोग वैसे भी जंक फूड पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है, हम पोषक तत्व नहीं लेते, विटामिन मिनरल्स नहीं लेते, इसीलिए हमारे बाल ख़राब हो रहे हैं। पांचवा कारण है हमारा मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट, मतलब हमने कोई दवाई खाई है, एलोपैथी, होम्योपैथी या आयुर्वेदिक कुछ भी, तो उससे हमारे बाल जो हैं वो ख़राब होने लगे। बहुत दवाई खा ली हमने तो बाल बहुत झड़ते हैं। हेयर की उचित देखभाल ना होना, आप हफ्ते में बालों को ढंग से तेल नहीं लगाएंगे, बाल धोएंगे नहीं, उन्हें अच्छे से सुखाएंगे नहीं, कोई पैक नहीं लगाएंगे, तो फिर आपके बाल जो हैं वो ढंग से लोग बांधते भी नहीं हैं, बाल खुले ही रहते हैं हर वक्त, चोटी नहीं करते, बाल सुलझाते नहीं हैं, तो ये सब जो है हेयर की उचित देखभाल ना होने में आता है। हार्ड शैम्पू अगर आपने बहुत ज़्यादा लगा लिया, कोई बहुत हार्ड शैम्पू आपने अपने बालों में लगाया, उसमें बहुत ज़्यादा केमिकल होंगे तो वो भी आपके बाल को ख़राब करेगा। आ गए हमारे आ गया हमारा कारण गंदे तथा अन्य व्यक्तियों द्वारा उपयोग किए गए टावल। अगर कोई बीमार आदमी है या किसी को सर में इन्फेक्शन या बॉडी में इन्फेक्शन है और आपने उसका टावल जो है वो यूज़ कर लिया तो भी आपके बाल जो हैं वो इन्फेक्टेड हो सकते हैं। तकिए के कवर, कॉम्ब और ब्रश का इन्फेक्टेड होना, ये भी जो है बालों की समस्याओं का एक कारण हो सकता है। जो है वैसे तो हेयर के बहुत सारे ट्रीटमेंट्स हैं, पर जो बेस्ट ट्रीटमेंट है वो है हॉट एयर ऑयल मसाज। गरम या गुनगुने, गरम तो नहीं मतलब गुनगुने तेल से आप अगर बालों में मालिश करते हैं तो आप बालों की बहुत सारी समस्याओं से जो है वो छुटकारा पा सकते हैं। तो हॉट ऑयल मसाज के बारे में हम यहाँ बात कर लेते हैं। मज़बूत और स्वस्थ बालों के लिए ऑयल मसाज आवश्यक है। मसाज से सिर के जो ब्लड सर्कुलेशन है उसमें वृद्धि हो जाती है। इससे बालों का झड़ना भी रुक जाता है बहुत हद तक। अगर आप अच्छा तेल से मालिश करते हैं तो बाल जो आपके बहुत टूट रहे हैं वो ठीक हो जाएँगे। बालों की जड़ें शाइनी होती हैं, क्लियर दिखाई देती हैं। ऑयल मसाज से डैंड्रफ भी दूर हो जाती है। निरंतर ऑयल मसाज से हेयर सुंदर और घुंघराले मतलब घने होने लगते हैं और इससे जो है हमारा स्ट्रेस भी जो है वो कम होता है। तो हॉट ऑयल मसाज जो है हमें ज़रूर करनी चाहिए। और अगर आप चाहें तो पार्लर में तो वो लोग प्रॉपर तरीके से हॉट ऑयल मसाज करते हैं, आप करवा भी सकते हैं। होने वाले प्रोडक्ट्स के बारे में हम बात कर लेते हैं। अगर आप अपने पार्लर में हॉट ऑयल मसाज का ऑप्शन रख रहे हैं तो इसके लिए आपको हेयर ऑयल चाहिए। हेयर ऑयल आप गोले का तेल जो होता है, कोकोनट ऑयल, वो बेस्ट होता है हेयर ऑयल मसाज के लिए। पर यदि क्लाइंट कर रहा है तो आप कोई और भी ऑयल जो है वो रख सकते हैं। जैसे आप लोग तिल का तेल रख सकते हैं, वो हल्का होता है। और सरसों का तेल भी रख सकते हैं। आंवले के तेल से भी हॉट ऑयल मसाज जो हो जाती है और ऑलिव ऑयल जो होता है वो तो बेस्ट होता है कोकोनट के बाद, पर थोड़ा एक्सपेंसिव है तो आप अपने बजट के अनुसार जो है वो ऑयल रख सकते हैं। फिर आप एक ऑयल हीटर ज़रूर रखिए जिससे कि आप ऑयल को गम कर सकें। कॉम ज़रूर लीजिए, कॉटन लीजिए, कॉटन की सहायता से ही आपको बालों की जड़ों में जो है तेल अप्लाई करना है। फिर टॉवल ले लीजिए एक। आ गए हैं। मैं यहाँ बहुत सारे स्टेप होते हैं, सारे जो स्टेप हैं वो तो मेंशन नहीं कर पाऊँगी, पर फिर भी मैं आपको थोड़े बहुत जो मसाज के स्टेप हैं वो लिखवा लिखवा रही हूँ। आपने किसी वीडियो में ज़रूर मैं आपको पूरा हॉट ऑयल मसाज जो है वो करके दिखा दूँगी। तो जो यहाँ पर मैंने ऑयल मसाज के स्टेप लिखे वो इस प्रकार हैं। सभी फिंगर से मसाज करेंगे। हमेशा बालों में जो है वो फिंगर से ही आपको मसाज करनी है। थंब और फिंगर से क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज आपको मसाज करना है और इसका रिपीटेशन करना है आपको। मांग बना बना के पिचिंग मसाज करनी है। दोनों हाथों को मिलाकर फिंगर से टैपिंग करनी है। मांग बना के थोड़े थोड़े हेयर को लेकर पुल करना है आपको, प्रेस करना है। कॉम से क्रिस क्रॉस मसाज करनी है। दोनों हाथों को खड़े करके फिंगर से मसाज करनी है। पीठ पे वाइब्रेशन देना है, पीठ पे मसाज देनी है और अंत में जो है आपको क्लाइंट को स्टीम देनी है और स्टीम देने के बाद आपको 10, अगर तो आपके पास स्टीमर है तो आप 20 मिनट उसी में मसाज दे सकते हैं और अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो आप गर्म पानी का टावल जो है वो भी अपने क्लाइंट के सर पर बाँध सकते हैं। ये अगर स्टीमर नहीं है तो ऑप्शन है। और घर में भी आप गर्म टावल, अगर आप पार्लर जाकर नहीं करा रहे हैं, हॉट ऑयल मसाज घर पे ही कर रहे हैं, तो आप गर्म टावल जो है वो ज़रूर अपने सिर पर लपेटिए। इससे जो तेल है वो बालों के जड़ों में अंदर तक चला जाता है।
और बालों को अच्छे से तेल का पोषण मिलता है और ब्लड सर्कुलेशन जैसे मैंने आपको पहले ही बताया तेज़ हो जाता है तो इससे अच्छी तरीके से आपकी हॉट ऑयल मसाज हो जाएगी। तो ये जो सारे स्टेप थे, ये हॉट ऑयल मसाज के स्टेप थे। आ, मैंने पहले जैसे कहा मैं अपने किसी वीडियो में ज़रूर ज़रूर आपको ये मसाज जो है वो करके दिखा दूँगी। आप लोग मेरे चैनल पर आते हैं मेरे वीडियोस देखते हैं उसके लिए थैंक यू सो मच और मेरा ये वीडियो देखने के लिए भी थैंक यू सो मच.